हलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है कृष्णा लोधियार और आज की इस इंफर्मेटिव वीडियो में हम बात करने वाले हैं होल लाइफ इंशॉरेंस पॉलिसी के बारे में मतलब ऐसे इंशॉरेंस पॉलिसी जो आपकी पूरे जिन्देगी भर आपको इंशॉरेंस का फाइदा देने वाले है क्या आपको पता है कि ऐसे इंशॉरेंस पॉलिसी भी हो सकती है आपने जहां तक मेरा ख्याल है आपको ये पता हो भी सकता और नहीं भी हो सकता है लेकिन मैं आपकी जानकरे के लिए आपको बता दू जो कुछ normal policies होती है पता हो कैसी होती है एक particular time तक ही वो आपको insurance के लिए coverage प्रवाइट करती है और एक specific time के बाद वो policies mature हो जाती है और उनका जो भी bonus और जो भी return आपको मिलना होता है वो मिल जाता है और उसके बाद वो policy terminate हो जाती है मतलब वो policy बंद हो जाती है तो इसका फरक क्या पड़ता है इसका फरक ये पड़ता है कि उस policy के बंद होती है आपका life coverage भी खतम हो जाता है उसके बाद अगर policy holder के साथ कोई mess happening हो रही है कोई problem हो रही है death हो रही है disability हो रही है तो उस insurance policy जो terminate हो चुकी है उसको कोई भी फाइदा नहीं मिलेगा यानि कि कोई भी risk coverage कोई financial support उसकी family को उसकी जाने से नहीं मिलेगा लेकिन अगर हम बात करें whole life insurance policy की बारे में ये होता क्या है इसके उपर माँ आपको बात बताता हूँ ये ऐसा insurance policy होता है जो जब से आप insurance coverage ले रहे होते हैं तब से आपकी पूरी जिंदगी भर के लिए ये आपको insurance अगर हम बात करें whole life insurance policy के बारे में ये एक ऐसा insurance policy होता है दोस्तों जो आपको आपकी पूरी जिन्दगी भर के लिए प्रोटेक करता है आपकी पूरी जिन्दगी भर के लिए आपको insurance का coverage देता है इसे बोलते है whole life insurance coverage whole life insurance policy अब ये whole life insurance policy क्यों जरूरी है क्यों हमें ये policy purchase करने चाहिए इसके लिए मैं आपको ये बताना चाहूंगा ये आपको इसलिए purchase करना चाहिए आपके कोई long term goals आपके family के लिए हो सकते हैं और बहुत हद तक ये chances हैं कि आप अपने family को एक long term commitment और guaranteed commitment देना चाहते हैं तो हम हमारे पास यानि कि life insurance policy life insurance corporation of India के पास एक product है जीवन उमंग एक ऐसा insurance policy है हमारे पास जो whole life insurance coverage आपको देता है मतलब जो भी पैसा आज आप देंगे हमें अगर 15 साल तक आप दे रहें तो वही पैसा लगभक उतना ही पैसा आपको आपको आपकी पूरी जंदगी भर आपको मि जाने के बाद कभी भी आप जब इस दुनिया से विदा होंगे एक बहुत ही huge amount एक death claim जो मिलेगा वो बहुत बड़ा amount आपकी family को as a commitment guaranteed वो amount payout होता है और जब तक आप रहेंगे guaranteed amount आपको payout होता है जो summer short का 8% होता है ये guaranteed है तो इसलिए जो आपके कोई long term goal है कोई commitment आप option for you, अब मैं आपको कुछ फाइदे बताता हूं कि whole life insurance क्यों करना चाहिए उसके क्या फाइदे होता है, सबसे पहले दोस्तों ये कोई expense नहीं होता, ये asset create करता है, asset मतलब हमारे संपत्ति create करता है, जीवन उमंग के बारे में ये बोला जाता है कि three generation policy है, मतलब जब तक आप रहोगे आपको पैसा, आपके बाद आपकी wife को पैसा, उसके बाद जब भी आप इस दुनिया से विदा होंगे, एक बहुत बड़ा huge amount आपके nominee को दिया जाता है, ऐसे ही ये जो flexibility की मैं बात कर पूरे whole life insurance के लिए, ये एक asset है, ये कोई expense नहीं है, एक बहुत बड़ा corpus आप whole life insurance policy के दुरू accumulate कर रहे होते हैं, दूसरा इसमें बहुत flexibility होती है, flexibility इसमें आपको loan की facility मिलती है, surrender cash value की facility मिलती है, इसमें एक बहुत ही important flexibility है दोस्तों, वो है premium payment करने की, premium payment करने की flexibility मतलब आप चाहें, तो जैसे 20 साल बाद आपको पैसा चाहिए, 15 साल बाद आपको whole life policy का return चाहिए, और आपको insurance coverage भी whole life चाहिए, लेकिन आप 15 साल पैसा नहीं दे सकते हैं, अभी आपके पाँ पैसा है, तो आपके पाँ chances हैं, कि आप 2 साल में ही 15 साल का पैसा दे दे, तीन साल में ही 15 साल का पैसा दे दे, चार साल में ही 15 साल का पैसा दे दे, ये LIC के जीवन उमंग में ये facility है, अगर आपको लगता है, अभी मेरे पाँ पैसा है, बाद में होगा नहीं होगा, लेकिन मुझे policy चाहिए, so you have this leverage to take this advantage of this policy, आपके पास ये benefit है, कि आप ये option ह आपके पास कि आप 2-3 साल में ही वो पैसा पैमेंट करके अपना जो flexibility है, इसका फायदा ले सकते हैं, और 15 साल बाद आपको आपकी पूरी long time, पूरा lifetime आपको इसका benefit में लेगा, और पहले दिन से आपको insurance coverage में लेगा, और पूरी जिंदगी के लिए में लेगा, अगर आप इसके बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं, तो मुझे contact करें, मैं आपको इसके और ज्यादा detail में आपको जानकरी बिताऊँगा, एक disadvantage, whole life insurance के बारे में market में बोला जाता है, हाला कि मैं उस पर believe नहीं करता हूँ, लेकि मैं आपकी जानकरी के लिए बता दूँ, उस पर मैं अपने राइ भी रखना, इसमें ये बोला जाता ही कि ये बहुत costly insurance policy होती है as compared to term insurance policy, ये बात बिल्कुल सच है, मैं इस बात का समर्थन करता हूँ, लेकिन term insurance policy का comparison हमा whole life insurance policy से नहीं कर सकते, क्योंकि term insurance policy एक particular term तक ही आपको protect करती है, जरूरीत होना है कि उस term insurance policy के average में आदमी कोई guarantee नहीं दे सबता कि तब तक उसकी death होगी या नहीं होगी, अगर नहीं होगी तो उसके बाद तो उसका family को कोई protection नहीं मिलेगा, उसका कोई insurance coverage नहीं रहेगा, तो कहीं नहीं time insurance policy से बहतर है whole life insurance policy कि आपकी पूरे जंदगी का insurance हो जाता है, आप जब तक जिन्दा और अगर आपको जीवन उमंग policy के बारे में ज्यादा जान करें लेनी हैं तो आप मुझे संपर करें, मैं आपकी साहता करोगा, thank you so much, subscribe करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें